नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMar SINGH और आप देख रहे हैं national dastak. मैं इस समय बिहार के गांव में हूं, लेकिन दिन भर की जो बड़ी खबरें हैं मैंने चाहा कम से कम मैं उस पर बात कर लूं। बिहार में चुनाव है तो नीतीश कुमार जी को अब आरक्षण याद आने लगा है। क्या उनका जो गठबंधन है BJP, वो उनके बात से सहमत होगा? फोगाट बहन आप हरियाणा की जानते हैं, उन्होंने दलितों के साथ अपमानजनक शब्द का इस्तेमाल किया है। और FRANCE को लेकर, FRANCE को लेकर और जम्मू कश्मीर में जिस तरह से BJP के मुस्लिम नेता की हत्या हुई है और FRANCE को लेकर यहाँ के वो तमाम सो कॉल्ड अपने आप को एलीट कहने, कहे जाने वाले बुद्धिजीवी जो हैं वो मुसलमानों को कटघरे में खड़ा करा रहे, खड़ा कर रहे हैं। मैं पूछना चाहता हूं तमाम सवर्ण लोगों से जो मुसलमानों को कट्टर कह रहे हैं, जो मुसलमानों को सद्बुद्धि देने की बात कह रहे हैं, ये वो लोग हैं जो FRANCE में किसी की हत्या हो रही है गोरे की तो इनको चिंता है, लेकिन जब भारत में किसी पिछड़े की, किसी दलित की, किसी आदिवासी की, किसी MUSALMAN की हत्या होती है तो इनके मुंह में दही जम जाता है। सोचिए, जो लोग काला अंग्रेज अमेरिका में काले लोगों के साथ जो हुआ उसके खिलाफ जब आंदोलन चल रहा था तो भारत के जो सवर्ण लोग थे वो कह रहे थे कि काले को अधिकार मिलना चाहिए, लेकिन यही हिपोक्रेट लोग जब भारत में किसी पिछड़े के साथ, दलित के साथ, बहुजन के साथ आंदोलन होता है, दुर्व्यवहार होता है, अत्याचार होता है, रेप होता है, तो ये लोग इनके मुंह से जबान नहीं फूटती है। तो भारत के जो, भारत का जो कास्ट सिस्टम है उसमें सबसे ज्यादा हिपोक्रेट लोग हैं। आज मुसलमानों को सोचिए, आज हजरत मोहम्मद पैगंबर साहब का जन्मदिन है, सोचिए पूरा दुनिया उनको याद कर रहा है। सोचिए जो लोग मुसलमानों को कट्टर कह रहे हैं उनसे सवाल पूछा जाना चाहिए कि आप मुसलमानों को कट्टर कहते हैं, अच्छी बात है, आप तब क्यों चुप हो जाते हैं जब दलितों की हत्या होती है, जब पिछड़ों की हत्या होती है, जब उनके साथ शोषण होता है, उनके बच्चों को नंबर नहीं दिया जाता, उनको नौकरी में जलील किया जाता है। तो भारत का जो सवर्ण समाज है, मैं आज दिन भर SOCIAL MEDIA पढ़ रहा हूं, जितने सवर्ण अपने आप को सो कॉल्ड प्रोग्रेसिव कहते हैं, जो मॉब लिंचिंग के खिलाफ बोलते हैं, लेकिन वो MUSALMAN जो मॉब लिंचिंग के खिलाफ नहीं बोलते हैं, जो जातीय जो हिंसा होती है उसके खिलाफ नहीं बोलते हैं, लेकिन उनको मुसलमानों के बारे में चिंता। आज अजय कबीर ने अच्छा एक पोस्ट लिखा है कि पता कीजिए कि जिस तरह से भारत में media S C, S T, OBC, minority, पिछड़े, दलित, MUSALMAN, आदिवासी के खिलाफ खड़ा है, उसी तरह से पूरा पश्चिम का मीडिया जो है वो मुसलमानों के खिलाफ खड़ा होता है। एक MUSALMAN के बदले सौ सौ मुसलमानों की हत्या की जाती है और उसको जस्टिफाई भी कर दिया जाता है। तो भारत की अगर बात करें तो भारत में जो धार्मिक कट्टरता है, जो जातिवादी कट्टरता है, उसके खिलाफ ये लोग चुप्पी रहते हैं, लेकिन इनको FRANCE की चिंता सताती है, अमीर, अमेरिका की चिंता सताती है। दरअसल जैसे ही बिहार में चुनाव है, FRANCE की मुस्लिम इशू को इसलिए तरजीह दी जा रही है, इसलिए बात किया जा रहा है कि भारत में फिर से HINDU MUSALMAN की राजनीति हो, बिहार में HINDU MUSALMAN किया जाए। ये बहुत सार्थ तरीके से किया जाता है। अभी जम्मू कश्मीर में BJP के मुस्लिम नेता की हत्या हुई है, दिन भर मीडिया चला रहा है। दरअसल फिर कोशिश है कि बिहार में जो चुनाव हो रहा है उसको HINDU मुस्लिम के नाम पर पोलराइज किया जाए, मंदिर के नाम पर पोलराइज किया जाए, लेकिन बिहार के लोग ऐसा कर नहीं रहे हैं। अब दूसरी खबर है नीतीश कुमार से। नीतीश कुमार कह रहे हैं कि हम जिसकी जितनी संख्या उसके हिसाब से आरक्षण देंगे। तो क्या वो तैयार हैं इस देश के सवर्णों को 15 परसेंट आरक्षण मिले, जबकि उनको गरीबी रेखा के आधार पर 10 परसेंट ऑलरेडी मिल चुका है। जातीय जनगणना नहीं हो रही है, पंद्रह साल से वो सत्ता में थे, वो क्यों नहीं ऐसा कर रहे थे? तो इकोनॉमिकली जो वीकर सेक्शन के लोग हैं उनको तो आरक्षण मिल गया सवर्ण समाज को, लेकिन जो सोशली वीकर सेक्शन के लोग हैं, जो अनटचेबिलिटी जिन्होंने झेला है, उनको कम मिलेगा। पचासी परसेंट आबादी है S C S T OBC minority की, तो क्या नीतीश कुमार पचासी परसेंट आरक्षण देंगे? और क्या उनका जो BJP अलायंस है, जो सवर्ण समाज है, क्या वो इसके लिए तैयार है? सोचिए कि पंद्रह परसेंट सवर्ण समाज की आबादी माना जाता है, कहा जा रहा है। 1932 में लास्ट जनगणना हुआ था, जातीय जनगणना, बैल गिने जा रहे हैं, भैंस गिने जा रहे हैं, लेकिन ओबीसी की गिनती नहीं हो रही है, जातियों की गिनती नहीं हो रही है, जबकि ये बहुत कैटेगरी कॉन्स्टिट्यूशनल टर्म्स है, S C S T OBC minority, उनकी गिनती होनी चाहिए। और अगर नहीं है तो नीतीश कुमार बैकफुट पर है। और BJP से पूछा जाना चाहिए कि जब प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, जब रेलवे बेचा जा रहा है, सरकारी कंपनियां बेची जा रही है, तो आरक्षण लागू कहाँ होगा? तो ये आपको समझना पड़ेगा। दूसरी बात है कि फोगाट बहन बबिता फोगट का आपने नाम सुना है, उन्होंने फिर अपमानजनक शब्द कहा है शेड्यूल कास्ट के लोगों को। तो मैं फिर कह रहा हूं, लगातार मीडिया, अखबार और टेलीविजन जो है वो FRANCE के बहाने, जम्मू कश्मीर के बहाने बिहार में सेंटीमेंट को भड़का रही है, HINDU मुस्लिम करने की कोशिश हो रही है। लेकिन वो तो बिहार के लोग हैं, बिहार में तेजस्वी यादव हो या चिराग पासवान हो या उपेंद्र कुशवाहा हो या पप्पू यादव हो, इन तमाम लोगों ने इस डिबेट को रोक रखा है। मीडिया की लगातार कोशिश है कि किसी भी कीमत पर बिहार चुनाव को HINDU मुस्लिम कराया जाए, लेकिन जो बिहार के S C S T OBC minority के लोग हैं वो सिर्फ रोजगार, बेरोजगारी के खिलाफ आंदोलन चल, बेरोजगारी पर बात कर रहे हैं, रोजगार के लिए डिमांड कर रहे हैं, गरीबी, लाचारी, भुखमरी है, लॉकडाउन में जो नुकसान हुआ है उसको लेकर बात कर रहे हैं। लेकिन मीडिया जो है FRANCE के बहाने भारत में HINDU मुस्लिम कराने की कोशिश हो रही है, जो अब तक तो नाकामयाब होती ही दिख रही है। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। क्या नीतीश आपके आरक्षण वाले बयान पर भरोसा है? क्या BJP कभी आरक्षण का पक्षधर है? BJP आपको आरक्षण देगी, ये आपको समझना पड़ेगा। और पहली बार बिहार में S C S T OBC minority के लोग जो हैं वो जाति से ऊपर उठकर, धर्म से ऊपर उठकर एक मुश्त वोट कर रहे हैं बदलाव के लिए। ग्राउंड पर आप जाएंगे तो ये लगेगा मीडिया की कोशिश है कि किसी तरह से मैनिपुलेट किया जाए।
मैं लगातार ग्राउंड रिपोर्ट बना रहा हूं, आप लोग देखिए पूरे देश में दलित समाज की हालत क्या है, पिछड़े समाज की हालत क्या है, अस्पताल की हालत क्या है, स्कूल की हालत क्या है, उसकी रिपोर्ट दिखा रहा हूं। आप लोग को देखना चाहिए और तब पता चलेगा कि जाति का जहर जो लोग झेल रहे हैं, जाति का जो दंश झेल रहे हैं, उनकी कितनी बुरी हालत है। अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।